हाई फ्रेंड्स गुड मॉर्निंग वेलकम बैक टू मैं चैनल मैं हूँ डॉली आई होप आप सब अच्छे होंगे मैं भी बहुत अच्छी हूँ और फ्रेंड्स चली आज बनाते हैं भरता तो हम भटे लेंगे भटे मतलब एक भी ले सकते दो भी तीन भी जैसा आप घर में मैंबर हूँ उसे साब से बनाएं और भटा लेके हम उसमें कर लेंगे छेद छेद फ्रेंड्स हम क्यों कर रहे हैं आगे आपको पता चलेगा इसको ऐसा छेद करें कि अगर हम इसमें कुछ डालना हो रखना हो तो हम रख सकते हैं और ये देखिए फ्रेंड्स इसको ना चा फ्रेंडी भी है और लेसन गरम भी करता है तो ठंडियों में बॉड़ी के लिए बहुत अच्छा भी होता है और फ्रेंड्स लोग ऐसे गरम करके भी खा लेते हैं ऐसे लेसन और भरता भी थोड़ा बादी भी होता है इसलिए लेसन डालना जरूरी है और इसमें भी जैसी प् ज्यादा नहीं करना है friends की cut जाए भटा बस हाँ इतना काटना है कि उसमें lesson चला जाए और बस इस हिसाब से हम इसमें 4-13 भटे में lesson लगा देंगे और lesson ना friends मैंने पहले ही चील के रख लिया था और कोई भी चीज ना friends अगर आप बना रहे हों कोई भी हो जटपड बनने वाली हो या फिर थोड़ी लंबी processing वाली हो कैसी भी हो पहले आप ना तयारी करके रख लीजे क्योंकि हम तयारी कर लेते ना friends तो फिर जैसे हम beginners होते हैं जैसे फ्रैसर होते हैं तो हमें ना फिर ज्यादा होचपोच नहीं रहती नहीं तो फिर घबराट के करें आदा साना सामान हम गलत ही बना लेते हैं गलत ही कर देते हैं और फिर फ्रैंस गैस जलाएंगे और गैस जलाके हम यह जाली रखेंगे फ्रैंस आप भी ना कुछी रख के ही भूझे क्योंकि ना friends मैंने ना एक बर गलती कर दी थी तो फिर जो उसका माटेरियल पानी सा गिरता है उससे मेरा गैस खराब हो गया था और काम भढ़ और गया था इसलिए और फिर इसमें ना फ्रैंस थे कि एक भटे में जिससे मैंने तेल लगा दिया है ना आप ऐसे ही दोनों भटों में तेल लगा के मतलब सेखने को तेल लगा के ही रखे हैं आप मतलब और जो घैस है ना फ्रैंस ना ज्यादा मीडियम और ना ज्यादा स्लो आप बीच का करके रखे हैं ऐसे मीडियम करके रखें कि आप जले नहीं ठीक है और फिर फ्रेंट्स क्या है इसको हम पलट देंगे और जे ना फ्रेंट्स जैसे उसकी पूछ दिख रही है ना पीछे साइट इस साइट से आप अच्छे पकाएं क्योंकि ना फ्रेंट्स इस तरफ जल्दी पक नहीं पाता है और जलने और लग जाता है इसलिए आप इसको ना थुड़ा मत्ती आज में इस तरफ ना आप खड़े होके खुद सेखिए नहीं तो कुछ टाइम के लिए अपन क्या करते रखते छोड़ देते हैं भूंज रहा है लेकिन पीछे जो उसकी पूछ साइट ना बहुत कम भूंजता है फिर इसके ना मैं एक टामाटा भूंज लूँगी और फ्रेंट्स मैं ना टामाटा बाद में इसलिए रख रही हूँ अराम होता है पकड़ना फिर इसको और मैं तो बहुत चिक जाती हूँ और फिर एक जाली में ना फ्रेंट्स क्या करेंगे एक जो लैसन की गाट रहती है उसको फिर और भूंज लेंगे फिर ये ना फ्रेंट्स देके ठंडा हो गया है तो मैं इसलिए हांस से भी पकड़ पा रही हूँ और हांस से पकड़ने के बाद इसको जो छिलकी है ना फ्रेंट्स जित्ते निकलेंगे तो निकाल दूँगी हलकि भुन जाते हैं तो फिर वो तो निकल ही जाते हैं तो मैं इसको अलग-अलग से आराम-ाराम से इसको छील ले रही हूँ और आप भी friend से इसको थंडा करके अच्छे से कियर फुली ही काम किया करें क्योंकि ना मैं तो बहुत चिक जाती हूँ और फिर फ्रेंट देखे ये वाला दूसरा में मैं छील लूँगी और ये देखे फ्रेंट ना पका ही नहीं था जब पीछे से काट के फेक नहीं पड़ा मैं आपको यही बोल रही थी ना आगे इसलिए मैं पहले ही बोल दी थी और ये फ्रेंट्स छिलका में निकाल ले रही हूँ और छिलका ना फ्रेंट्स मैं उसी पानी में रख ले रही हूँ फैले नहीं मतलब और जो चिलके रखे हैं मैंने जैसे टमाटा और भटा मैंने उसको दूसी प्लेट में ट्रांसपर कर दिया है कि ये कच्रा नीचे ना फ प्रेटफर्म साफ रहे और फिर एक बावल लूँगी बावल में फ्रेंट्स फिर में टमाटर का उपर का ना जो काट के फेक दिया फ्रेंट्स वह भी नहीं हुआ था अच्छे से और फिर ना इसको मैं थोड़ा-थोड़ा काट लूँगी कि मतलब जो हम इसको आगे हास से या फिर आलू मत्हिनी मसक नहीं आती नहीं से हम जो मसक देते हैं कोई जी उससे तो हमें ज्यादा फिर वो ना लगे और ऐसे भटे को भी हम थोड़ा-थोड़ा सा काट लेंगे और देखिये फ्रेंट्स जो ना लेसन लगाये थे वो दिख रहे हैं इसमें यह देखिये है तो हम इसमें मिला लेंगे फिर इसको ना फ्रेंट्स हम अच्छे से हास से मसक लेंगे और हास से इसलिए भी अच्छे से मसक रहे हैं फ्रेंट्स क्यों ना जो हमने अंदर लैसन डाले हैं लैसन अच्छे फूट जाएं फिर फ्रेंट्स इसमें जो हमने लैसन की कली नमक डाल दिया है तो नमक आप डाले न तो आप अपने टेस्ट के अनुसार डाले कि कम जादा जैसे भी आप लोग खाते हैं उसे साब से आप नमक को डाले और लैसन फ्रेंट्स दिख रहे हैं इसको अच्छे से फोर्ड लीजिए मतलब कि एक दम खड़ा-खड़ा मूह में नहीं आए क्योंकि किसी को ज्यादा लैसन पसंद नहीं आता है इसलिए आप उसको अच्छे से फोर्ड लीजिए ठीक है और फिर फोर्ड नेके बाद ना फ्रेंट्स जो धनिया धूके और काटके रखा है फिर उसको मिला दीजिए और फिर देखिए फ्रेंट्स कितना तैयार हो गया है और इसे दाल रोटी भरता खाईए और लाइक सिया सब्सक्राइब जरूर कीजिए